इक्कीस दिन तक दवा लेना चाहिए। मतलब कोई लड़की मेंस्ट्रुअल साइकिल में जो है ना, मेंस्ट्रुअल मेंस्ट्रुएशन में है, मेंस्ट्रुएशन जानते हैं ना, एक से लेकर पाँच दिन तक ब्लीडिंग होने का समय, उस दौरान डॉक्टर बोलता है मत लीजिए, बाकी फिर छः तारीख के बाद से लगातार इक्कीस दिन तक लेते रहिए जी, ठीक है, ताकि उसके ब्लड में प्रोजेस्ट्रॉन है ना बना रहे जी। याद आ रहा है ना जी, ये प्रोजेस्ट्रॉन बना रहेगा तो उसके अंदर में ओवुलेशन रुक जाएगा, अब ब्लड की कमी भी नहीं होगी क्योंकि प्रोजेस्ट्रॉन उसको ब्लड सप्लाई देता रहेगा जी, ठीक है। ओवुलेशन को रोकेगा, इम्प्लांटेशन को रोकेगा, स्पर्म के एंट्री को रोकेगा। ये अच्छा मेथड है सर, लेकिन इसमें कि साइड इफेक्ट बहुत है। हम तुमको बताए थे उस दिन ये प्रोजेस्ट्रॉन का दवा लेने से या प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन का दवा लेने से है ना <coughs> बहुत है ना आपको नहीं कि ये सब बॉडी में जमा हो जाता है, ठीक है। बॉडी में जमा होने के बाद कभी भी कोई लड़की अगर नॉर्मल दिनों में जाना चाहेगी तो सर नहीं जा पाएगी, क्योंकि प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन उसके टिश्यू में अभी भी प्रेजेंट है जी, ठीक है। ये बहुत दिनों बाद जाके गलेगा तो तब तक उसके लिए हो सकता है देर भी हो जाए, चार साल पाँच साल लग जाता है उसका असर खत्म होने में जी, ठीक है। इसलिए सरकार एक ऐसी दवा बनाई है जिसका नाम क्या रखी थी, सहेली। ये सहेली नाम का जो दवा था ना, ये सी डी आर आई ने बनाया था। ये एक नॉन स्टेरॉइडल प्रिपरेशन है और सप्ताह में एक ही दिन लेना पड़ता है, वहाँ से लगातार इक्कीस दिन लेना पड़ता था, यहाँ तीन सप्ताह में तीन दिन लेना होगा। तो एक इसमें सेंट्रिक्रोमोम होता है सर, जो क्या करता है उसको है ना, उससे आपको कंसेप्शन से बचाता है जी। ये बात समझ में आ रहा है ना। अब आ जाओ है ना, एक आता है इंजेक्शन। कुछ नहीं है सर इंजेक्शन, कोई भारी बात नहीं है। इंजेक्शन के बारे में हम जब पढ़ा रहे थे ना तो बोल दिए थे कि सर इसमें सुई दिया जाता है सर, ठीक है जी। आपको हम जो इंजेक्शन पढ़ा रहे थे ओरल कंट्रासेप्टिव में जो था आपको, ओरल कंट्रासेप्टिव खत्म हो गया थी, इंजेक्शन पढ़ा रहे हैं आप हमको। इंजेक्शन में कुछ नहीं भाई, सुई जैसे देते हैं। डॉक्टर क्या करता है सर, आपको प्रोजेस्ट्रॉन या नहीं तो प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन का है ना जी, आपको इंजेक्शन दे देता है जी, ठीक है। इंजेक्शन है ना जी, इंजेक्शन आपको इसमें देगा है ना, प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन का इंजेक्शन, ठीक है जी। इसमें मतलब कि कोई लड़की कहना चाह रही है क्या कि हम छः महीना तक माँ नहीं बनना चाहते, डॉक्टर इंजेक्शन का डोज ऐसे ही देगा कि छः महीना तक माँ ना बने जी, ठीक है। फिर कोई कहेगा साल भर तक नहीं माँ बनना चाहते, उसके लिए भी डोज होता है सर। साइड इफेक्ट तो होगा ही होगा, पर इसका इंजेक्शन ले लेगा तो एक के बार में टेंशन करना, टैबलेट खाने का जरूरत पड़ा ना, आई डी लगा रही है जिससे दर्द हो, एक बार सुई ले लेगी और सुई लेने से सर क्या होगा, उसके बॉडी में है ना छः महीने के लिए या दो साल के लिए जितना समय के लिए रोकना चाहती वो रोक लेगी, उसके हिसाब से पावर का दवा दिया जाएगा जी, ठीक है। कुछ नहीं था, जान रहा है इसमें भी हार्मोन है तो ये भी वही काम करेगा, स्टॉप ओवुलेशन है ना जी, ना ही ओवुलेशन होने देगा है ना, ना ही आपको मेंस्ट्रुअल, इवन ये भी तुम कह सकता है स्टॉप मेंस्ट्रुअल साइकिल, इस केस में तो मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टॉप कर दिया सर, कुछ नहीं होने देगा मेंस्ट्रुअल साइकिल का है ना जी, क्योंकि लगातार प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन का डोज उसके बॉडी में बना रहेगा जी। मेंस्ट्रुअल साइकिल होगा नहीं तो ओवुलेशन होगा नहीं, बच्चा आएगा नहीं, इम्प्लांटेशन होगा ही नहीं जी, ठीक है, क्योंकि प्रोजेस्ट्रॉन क्या रहेगा, बना रह जाएगा जी बॉडी में। अब आ जाओ, एक होता है इम्प्लांट।
इम्प्लांट को है ना, एक बार देखना, एक एक ट्यूब होता है सर, एक, एक खाली पाइप होता है सर, खोखला पाइप। इस खोखला पाइप के अंदर में प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन दोनों तरह का दवा, या नहीं तो सिर्फ प्रोजेस्ट्रॉन भरा रहता है। डॉक्टर सलाह देता है कि कौन सा दवा लेना चाहिए। एक एक ट्यूब है एकदम पतला पतला स्टिक जैसा था, माचिस का तिल्ली देखिए हो, ऐसा फोटोग्राफ जानबूझ के हम यहाँ पे रखे हुए भी है, है ना। ये देखो माचिस का तिल्ली दिखाई दे रहा है ना, तो ऐसा फोटोग्राफ होता है सर। इस पे देख रहा कैप लगा हुआ है, कैप है ना। तो एनसीईआरटी बुक का ही फोटो देखो, है ना, एनसीईआरटी बुक करीब से ला के दिखाते हैं जी, ठीक है। ये देख रहे हो, इसमें आपको कैप लगा हुआ है सिलिकॉन का, दिख रहा है यहाँ पे सिलिकॉन का पर्पल कलर का जो कैप लगा हुआ है सर। आई ट्यूब के अंदर में दवा भरा होता है जी, ठीक है। <clears throat> दवा भरा होने के कारण सर आपको छः गो ट्यूब होता है सर। अगर कोई लड़की छः दिन छः महीना तक माँ नहीं बनना चाहती है, है ना जी, तो उसके लिए सर क्या करता है सर, आपको सिक्स है ना, आप करने की ट्यूब को, ट्यूब को चमड़ी के अंदर लगा दिया जाता है सर, है ना जी। आप नया टॉपिक पढ़ रहे हो आप हमसे, इम्प्लांट। इम्प्लांट में क्या होता है कि डॉक्टर्स कोई लड़की लड़की बोलने चाहिए कि हम माँ नहीं बनना चाहते पर हमको सुई लेने में डर लगता है, कोई सर्जरी कर दीजिए लेकिन हमको आईयूडी मत कीजिए। तो डॉक्टर का एक स्किन के नीचे में ना एक ट्यूब रख दिया जाएगा, है ना। इसका कम साइड इफेक्ट होता है जी, इसमें तो एक के, एक के साथ छः महीने का डोज मिलेगा जी, तो बहुत साइड इफेक्ट होता है। लेकिन इसमें बहुत कम साइड इफेक्ट होता है, इसमें एक महीना के लिए एक स्टिक दिया जाता है जी, ठीक है। यहाँ पे देखना छः स्टिक है तो छः महीना के लिए वो माँ नहीं बनना चाहती है। इस तरह से कैप लगाया जाता है सर कि पहला महीना में इससे आपको सारा दवा निकलेगा, और फिर दूसरा महीना में इससे निकलेगा, तीसरा महीना में इससे दवा निकलेगा। वो कैप का जो कंसंट्रेशन है, कैप जो नहीं है उस पर सिलिकॉन का, वो ज़्यादा मोटा ज़्यादा पतला करके लगाया जाता है जी, ठीक है। मेरे बात समझ में आ रही है हम क्या बोलना चाह रहे हैं? तो सर इस तरह का इम्प्लांट है ना, इसको लगाने से क्या होगा कि <clears throat> implant जो लगाते हैं सर, ठीक है, तो इम्प्लांट लगाने से है ना सर बच्चे को आने से रोका जा सकता है सर। इसमें डॉक्टर स्किन के नीचे देखो, अब पहले के ज़माना में क्या था कि आ, मतलब पहले मतलब क्या मतलब करने में कोई लड़की इम्प्लांट करने जाएगी ना तो कहीं भी चमड़ी के नीचे रख सकती है इसको, चमड़ी बस चीरेगा हल्का सा, हल्का सा चीरा लगाएगा डॉक्टर, अंदर से जाके सब रख के, यानी एक टाँका वाला ऑपरेशन होगा ये, ठीक है। और इसमें सर कहीं भी तुम रख सकता है, मतलब कि एक ज़्यादातर लड़की है ना उन्हें अपने थाई में रखवाती है, ठीक है, नहीं तो कहीं भी रखा जा सकता है, ठीक है, स्किन के नीचे मतलब कहीं भी थाई के नीचे, है ना जी। तो इम्प्लांट भी वही काम करता है सर जो आपको इंजेक्शन कर रहा था, जो आपको पिल्स कर रहा था जी, ठीक है। जा रहा बात समझ में, पढ़ लो इसको, इस लाइन को यहाँ से। प्रोजेस्ट्रॉन है ना, प्रोजेस्ट्रॉन या एस्ट्रोजन है ना जी, मिला वर्ड प्रोजेस्ट्रॉन है ना, प्रोजेस्ट्रॉन या प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन का कॉम्बिनेशन है ना आपको दिया जाता है सर, यूज किया जाता है फीमेल बाय इंजेक्शन से या इम्प्लांट अंडर the skin.
Their mode of action similar to the pills, इसका जो एक्शन होता है सर ये पिल्स के ही जैसा होता है जी, ठीक है। Their effective period are long, इसका इफेक्टिव पीरियड क्या होता है, बड़ी लंबा होता है सर, मतलब बहुत दिनों तक काम करता है सर। ये दोनों समझ में आ गया जी। इम्प्लांट के ऊपर में छः लिख देना, यहाँ पे पूछ देगा कि कितना इम्प्लांट यूज करते हैं, तो छः इम्प्लांट यूज करते हैं जी, ठीक है। इसमें सिलिकॉन कैप है तो इसलिए सिलिकॉन कैप यहाँ पे लिखा हुआ था जी, ठीक है। और वो इंजेक्शन का नाम क्या है, डेम्पा नाम है जी, ठीक है। और आपसे कोई पूछ देगा इंजेक्शन का नाम बताइए, यानी कि कभी जाओगे डॉक्टर के यहाँ, डॉक्टर और देखोगे वहाँ पे उसके बाहर में ना एक स्टिकर चिपका होगा डेम्पा का, मतलब डॉक्टर और फीमेल डॉक्टर होगी ना तो बताएगी कि डेम्पा का सुई लेने से है ना बहुत दिन तक बच्चे को रोका जा सकता है जी, ठीक है। डिपोट मेड्रोक्सी प्रोजेस्टेरॉन है ना आपको एसीटेट है ना जी, एसीटोन है ना जी, याद रखना इस लाइन को भी, डिपोट मेड्रोक्सी है ना आपको एसीटोन के तौर पे इसको हम लोग जानते हैं जी, ठीक है। पल्ले पढ़ रहा हम क्या सब बोल रहे हैं है ना। <clears throat> तो कुछ दवाएं इस तरह से है जो काम करता है जी, ठीक है, पहले पढ़ रहा होगा, ठीक है। ना आ जाओ आप, नया टॉपिक चल रहा है जी, हम आपको सर्जिकल मेथड अभी नहीं पढ़ा रहे हैं, अभी एक नया टॉपिक बता रहे हैं जिसका नाम क्या है सर आपको है ना, इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव, इमरजेंसी है ना, इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव पढ़ने जा रहे हैं जी, ठीक है। इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव <clears throat> क्या है, है ना, इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव ये है सर, ठीक है, कि है ना इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव जो देखते हैं सर, ठीक है, इसमें हम लोग क्या दिखाई दे रहा है सर, ठीक है, इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव, ठीक है। इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव क्या होता है सर, ऐसा दवा है ना जो बहुत मतलब इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव समझने के लिए तुम सुनो, मान लीजिए कि कोई भी लड़का लड़की है ना, मतलब अनप्रोटेक्टिव सेक्सुअल कोहैबिलेशन किया, मतलब वो बच्चा जन्म नहीं देना चाहता था लेकिन उसने कोई प्रोटेक्शन भी नहीं लिया, मतलब ना ही कॉन्डम का यूज किया ना ही आईयूडी का यूज किया, ठीक है। जब वो जान रही है माँ कि अब वो माँ बन जाएगी, इमेजिन करो कि कोई लड़की ऐसी है जो क्वाइटस में भाग ली और उसको इस बात का डर सता रहा है कि वो माँ बन जाएगी जी, ठीक है। तो पॉइंट ये है कि सर वो है ना <clears throat> तो माँ बनने से बचने के लिए सर वो क्या करती है सर, ठीक है, एक दवा लेती है सर जिसका नाम क्या है, इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव। तुम लोग याद करो हार्मोन जो होता है ना सर ये हंड्रेड परसेंट असरदार होता है। हार्मोन मेथड जो देखते हैं है ना, ये आपको क्या दिखाई देगा, आपको हंड्रेड परसेंट क्या होगा सर, आपको इफेक्टिव होगा, पहला पॉइंट है ना जी। और दूसरा पॉइंट क्या है सर, ये आपको क्या करता है, क्विक काम करता है सर, ठीक है, मतलब क्विक वर्क करता है। क्विक वर्क मतलब एक दो दिन के अंदर में काम करने लगेगा जी, ठीक है। आप इमेजिन करो कि कोई लड़की के साथ सेक्सुअल असॉल्ट हुआ है, मतलब उसके साथ रेप हुआ है, या कोई लड़की ने अन अनप्रोटेक्टिव सेक्सुअल कोहैबिलेशन किया है, या अनकैजुअल नहीं होता जी, मतलब बिना सोचे समझे क्वाइटस कर लिया और है ना ना ही कोई प्रोटेक्शन लिया, तो उसको इस बात का डर लगे रहेगा कि वो माँ बन सकते हैं। मान लो कहीं वो चौदह तारीख की डेट के आसपास थी तो उसको इस बात का और ज़्यादा डर सताएगा कि क्या पता कहीं वो माँ बन जाए, ठीक है जी। तो वो माँ बनने से बचने के लिए है ना, क्वाइटस होने के बहत्तर घंटा के अंदर में है ना, क्वाइटस है ना, क्वाइटस होने के सेवेंटी टू आवर्स के अंदर में सर है ना जी, सेवेंटी टू आवर्स के अंदर में आपको प्रोजेस्ट्रॉन का जो दवा ले लेगा जी, ठीक है, प्रोजेस्टेरॉन है ना, प्रोजेस्ट्रॉन या प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन का दवा ले लेगा सर, तो ये हो सकता है कि 99 परसेंट तक का अच्छा इफेक्टिव मतलब नहीं चांस है, यानी हंड्रेड परसेंट से चांस है कि बच्चा को आने से रोक दिया जाए। बात समझ में आया मेरी बात यहाँ पे क्या होना चाहे? माँ को इस बात का डर सता रहा है कि बच्चा कहीं फर्टिलाइज कर जाएगा, बच्चा इम्प्लांट कर जाएगा तो हम कैसे उसको लेके रखेंगे, हम तो नहीं चाह रहे थे कि बच्चा हो, या इस लड़की के साथ बलात्कार हुआ है, वो लड़की तो पहले से अपने कि वो बच्चे को तो लोग सब है ना, समाज ने ना स्वीकार करेगा जी, तो फिर ये कैसे इसको है ना मैनेज करेगा सर? डॉक्टर उसको तुरंत इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव देगा। इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव वो कॉन्ट्रासेप्टिव होता है जो क्वाइटस के है ना आपको बहत्तर घंटे के दौरान लिया जाता है जी, ठीक है, सेवेंटी टू आवर के अंदर, तीन दिन के अंदर में लेना होता है जी, तब ये काम करेगा जी। चौथा दिन लेगा तो वो भी नहीं काम करेगा। अब मुद्दा उठता है कि सर इसमें इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव में किस तरह का कॉन्ट्रासेप्टिव होता है? वो सारे कॉन्ट्रासेप्टिव जो हार्मोन बेस्ड हो, याद आ गया, हार्मोन बेस्ड, हार्मोन बेस्ड है ना, आपको कॉन्ट्रासेप्टिव लेंगे तो वो क्या करेगा सर, आपको वो ज़्यादा असरदार होगा सर, है ना जी। Hormone based contraceptive most effective देखने को मिला है जी, ठीक है। पहले पर हम क्या बोलना चाह रहे हैं, तो <clears throat> यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं। अब तुमको याद आ रहा हो कि हार्मोन बेस्ड कौन कौन था, याद करो, एक था आईयूडी भी था, याद आ रहा ना, आईयूडी में कौन सा हार्मोन था जी, एल एन जी ट्वेंटी या प्रोजेस्टर्ट, अब उसका पिल्स था है ना, अभी थोड़ा देर पहले पढ़े थे ना इंजेक्शन, तो अभी थोड़ा देर पहले पढ़े ना इम्प्लांट, ये सब क्या हो जाएगा, इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव में भी गिना जाएगा। ये नया कोई बात नहीं था। हार्मोन बेस्ड कॉन्ट्रासेप्टिव का मतलब आपको इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव भी कह सकते हैं जी, ठीक है। अब आइए लास्ट टॉपिक है कॉन्ट्रासेप्टिव का, जिसका नाम है स्टरलाइजेशन मेथड है ना जी। ये फोटो जो देख रहे हो ये है ना स्टरलाइजेशन है ना, स्टरलाइजेशन मेथड है ना जी, स्टरलाइजेशन मेथड है ना जी, स्टरलाइजेशन मेथड है ना। इसी को हम लोग एक और नाम देते हैं, सर्जिकल मेथड भी बोलते हैं जी, ठीक है, सर्जिकल मेथड के नाम से भी बुलाते हैं जी, ठीक है। इसी का एक नाम और है सर, ठीक है जी, सर्जिकल मेथड एक नाम और है सर आपको इसका है ना, एक है स्टरलाइजेशन मेथड, दूसरा क्या है सर्जिकल मेथड, और तीसरा क्या है टर्मिनेशन मेथड है जी, ठीक है, टर्मिनेशन हाँ, टर्मिनेशन मेथड भी है सर ये, ठीक है जी। और इसका एक चौथा नाम भी है सर आपको है ना, आपको सर्जिकल मेथड और टर्मिनेशन, इसका नाम परमानेंट मेथड भी बोलते हैं जी, है ना जी, परमा परमानेंट परमानेंट मेथड भी इसको बोलते हैं सर। सर इस मेथड का जो इस्तेमाल करेगा ना, डॉक्टर गारंटी ले लेगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी ले लेगा वो माँ नहीं बन सकता या पिता नहीं बन सकता जी, ठीक है। ये मेथड अपनाना चाहिए सर, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है जो लड़का और लड़की को सर साइड इफेक्ट हो। हाँ एक साइड इफेक्ट यही है कि दोबारा माँ बनना चाहिए तो कभी पॉसिबल ही नहीं होगा जी, ठीक है, या दोबारा पिता बनना चाहिए तो पॉसिबल नहीं है सर। इसमें करता क्या है कि डॉक्टर है ना ऑपरेशन के जरिए है ना कुछ पार्ट्स को कट करके रिमूव कर देता है जी, ठीक है।
जैसे मान लो ये फीमेल का यूटेरस है, ये उसका क्या आपको फेलोपियन ट्यूब है जी, ठीक है। ये वाला इसका हिस्सा देख रहे हैं हम लोग, फेलोपियन ट्यूब था जी, ठीक है। तो फेलोपियन ट्यूब को डॉक्टर क्या करता है, काट करके, इमेजिन करो ये फेलोपियन ट्यूब है, इसको काट देगा सर्जरी से, और काटने के बाद है ना इसको सिल देगा सर, ठीक है जी। मतलब ये यूटेरस है और ये फेलोपियन ट्यूब था ना इसका, इसको मोड़ करके इधर पूरा बांध देगा, और इधर जो था आपको फेलोपियन ट्यूब उसको अलग से बांध देगा जी, ठीक है। इधर से भी था फेलोपियन ट्यूब है ना जी, इसको भी बांध देगा है ना जी, और इधर से भी आपको फेलोपियन ट्यूब था इसको भी बांध देगा जी, ठीक है। तो एम्पुला रीजन की तरफ चीरा लगा देता है जी, ठीक है। तो <clears throat> अब इधर ओवम रह जाएगा जी, ठीक है। अब जब ओवुलेशन होगा तो ओवुलेशन होने के दौरान सर ओवम तो इधर रह जाएगा, स्पर्म होगा तो यहाँ से आगे बढ़ नहीं सकता है सर, आगे तो रास्ता कटा हुआ है सर। तो देखिए स्पर्म ओवम को फिजिकली मिलने से रोका जा रहा है बाई सर्जरी मेथड से। बैरियर मेथड में क्या था, बाई है ना, आपको बैरियर मेथड से हम लोग करते थे नहीं, बाई लेटेक्स या है ना रबर से मदद से। लेकिन यहाँ पे सर क्या ऑपरेशन के जरिए डॉक्टर क्या किया, फेलोपियन ट्यूब को काट दिया सर। और काटने के बाद क्या किया कि आपको है ना, यानी कि इस दोनों के बीच में सर आपको क्या गैप बना दिया, मतलब ऐसा कि स्पर्म घुस ही नहीं पाए सर, यहाँ कभी आ ही नहीं पाएगा, ठीक है। तो पॉइंट ये है कि इसको हिंदी में नसबंदी भी बोलते हैं जी, ठीक है। और इसमें देखा जाता है फीमेल का इस पार्ट को काट के, फेलोपियन ट्यूब के पार्ट को काट करके आपको सिल दिया जाता है जी, ठीक है। तो इस घटना को मेडिकल में की टर्म में क्या कहते हैं, मेडिकल टर्म में जब फेलोपियन ट्यूब को काट करके है ना बांध देते हैं इसको ट्यूबेक्टोमी के नाम से बुलाते हैं, ट्यूबेक्टोमी। ये रट्टा होना चाहिए, अभी तुमको अभी याद हो जाना चाहिए, क्लास में ही याद कर लो। Fallopian tube is cut and removed and tied, है ना, फेलोपियन ट्यूब काट करके उसको टाइट कर दिया जाता है सर। ये एक प्रक्रिया है सर जिसका नाम क्या है, ट्यूबेक्टोमी, याद रखना इस लाइन को, ठीक है जी। उसके बाद है ना सर इससे क्या होगा, तो इससे आपको वो माँ नहीं बन पाएगी, लेकिन वो लड़की में लड़के वाला सारा करेक्टर आएगा, क्योंकि ओवरी अभी भी है, मेंस्ट्रुअल साइकिल तभी भी चलेगा है ना, और ओवम अभी भी बनेगा है ना, फीमेल में फीमेल वाली बात भी रहेगी, लेकिन वो माँ नहीं बन पाएगी, यही उसके साथ दिक्कत होगा जी, ठीक है। तो इस घटना को क्या नाम देते हैं, ट्यूबेक्टोमी के नाम से बुलाते हैं जी, ठीक है। फेलोपियन ट्यूब इधर ही रह गया जी, ठीक है, जा रहा मेरी बात समझ में। लेकिन इस तरफ से आते हैं है ना, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं, जिसमें कोई क्वेश्चन है तो पूछ सकते हैं। आप लोगों के मन में एक क्वेश्चन आएगा कि सर इसमें चीरा कहाँ से लगाते हैं, तो चीरा जो है ना सर, या तो है ना आपको भेजाइना के पास से डॉक्टर, आप ऐसा ऐसा ब्लेड आ गया है, इधर से ब्लेड भेज देगा सर, यहीं से काट देगा अंदर अंदर से, है ना जी। एक चाकू ऐसा है, मतलब ब्लेड ऐसा है जो अंदर अंदर से जाके काट देगा। पहले जमाने तो पेटे पे चीरता था, मतलब पेट के रीजन में, क्योंकि हम जानते हैं ना ये सब तो पेट के ऊपर में होता है ना, ऐसे यहाँ पे फोटो बना देते हैं, ऐसा था पहले। पहले यहाँ पे यूटेरस होता था ना, तो डॉक्टर क्या करता था, यहीं से चीरा लगा के काम करता था, लेकिन अच्छा नहीं लगता था। अब क्या है सर, ज़्यादा आपको नहीं बने तो इसके लिए अंदर से आपको करता है जी, ठीक है। पहले पढ़ रहा हूँ क्या बोलना चाह रहे थे, तो सर्जिकल, सर्जिकल तरीके से ये है ना, आपको करता था जी, ठीक है। पहले पर ना हम यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, अब आइए, है ना, आपको लड़का भी चाहे तो सर स्टेरिलाइजेशन का मेथड इस्तेमाल कर सकता है, है ना। लड़का में क्या करेगा डॉक्टर, उसका स्क्रोटम में याद करो सब आदमी, स्क्रोटम में जब क्या होता था, एक टेस्टिस और टेस्टिस से भास डिफरेंस निकलता था जी। तो भास डिफरेंस जो निकलता था ना सर, तो भास डिफरेंस में जो देखते थे हम लोग, है ना, तो ये भास डिफरेंस आगे जाके क्या सेमिनल वेसिकल से आके मिल जाता था, है ना। तो सर डॉक्टर क्या करता था, भास डिफरेंस को काट करके हाँ, इसको भी सर क्या करता था, सिल देता था, इधर भी सिल दिया, इधर भी सिल दिया जी। अब ऐसा हुआ कि सर स्पर्म जो है ना सर इधर ही रह जाएगा, सीमेन निकलेगा, सीमेन रिलीज करेगा, बट not sperm, उसमें स्पर्म नहीं होगा जी, ठीक है। फोटो देख के तुम लोग समझो, ये फोटो देख रहा है ना, इस फोटोग्राफ में आपको क्या दिखाई दे रहा है कि भास डिफरेंस को काट करके सिल दिया गया है सर, है ना। यहाँ क्या देख रहे हैं, ट्यूबेक्टोमी मतलब फैलोपियन ट्यूब को काट करके सिल दिया जाता है, इस्थिमस के रीजन में चीरा लगाते हैं जी, ठीक है। और इस तरह से सर स्पर्म को मिलने से रोकते हैं जी। जी लग रहा क्या सब बोलना चाह रहे हैं, इसमें क्वेश्चन पूछिए बाद 2017 या 18 में कि वैसेक्टोमी में सीमेन में क्या एब्सेंट होता है, तो वैसेक्टोमी में सीमेन निकलेगा सर, मतलब ये प्रोस्टेट ग्लैंड का सिक्रीशन ये सब है ना, सेमिनल वेसिकुलर सिक्रीशन सब आएगा, लड़का में लड़का वाला भी बात रहेगा जी, और उसका टेस्टिस से हार्मोन भी बनेगा। ये नहीं सुना कि नसबंदी कराने से लड़का का लड़का वाला प्रॉपर्टी गायब हो जाएगा, लड़का का भी प्रॉपर्टी बना रहेगा। अपने देश में ज़्यादातर नसबंदी लड़कियां कराती है, लेकिन एक्चुअली में लड़का भी कराए तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है जी, क्योंकि इसमें मेल वाला प्रॉपर्टी रहेगा। हाँ एक दिक्कत ये कि दोबारा कहीं पिता बनना चाहेगा तो उससे पॉसिबल नहीं है, ठीक है जी। तो इस सिचुएशन को हम लोग क्या नाम देते हैं, है ना, तो इस सिचुएशन को हम लोग नाम देते हैं सर आपको, है ना, स्टेरिलाइजेशन मेथड, है ना, या इसी को हम लोग नाम देते हैं सर आपको, है ना, ट्यूबैक, है ना, इस, इसको नाम देते हैं वैसेक्टोमी, इसको नाम देते हैं ट्यूबेक्टोमी। याद रहेगा नहीं, वैसेक्टोमी क्या होता है और ट्यूबेक्टोमी क्या होता है, हो गया, है ना जी। सर्जिकल मेथड भी हमने आपको पढ़ा दिया जी, इसको भी यहाँ से पढ़ देते हैं। एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ प्रोजेस्ट्रॉन और प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन कॉम्बिनेशन, या आपको आईयूडी का लेना है ना, प्रोजेस्ट्रॉन प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन का कॉम्बिनेशन या आईयूडी को जो लेते हैं सर बहत्तर घंटा के अंदर में of the coitus, found to very effective, है ना, इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव के तौर पे ये काम करेगा, है ना। They could be avoid, है ना, नहीं ये इससे क्या होता है सर आपको अवॉइड किया जा सकता है पॉसिबल प्रेगनेंसी को due to the rape and un या कैजुअल अनप्रोटेक्टिव इंटरकोर्स, है ना जी, अनप्रोटेक्टिव इंटरकोर्स को भी सर इससे रोका जा सकता है जी, ठीक है। बात समझ में आ रहा है मेरी बात, क्या बोले। अब आइए, है ना, surgical method as also called sterilization, we are generally advise for the male female partner as a terminal method. इसको हम लोग क्या नाम देते हैं, टर्मिनल मेथड के नाम से लाते हैं, to prevent any more pregnancy. इससे क्या हो, एक या एक से ज़्यादा प्रेगनेंसी से बचा जा सके। Surgical intervention block the gamete transport, है ना सर, इस तरह से सर्जिकल इंटरवेंशन किया जाता है कि सर गैमिट के ट्रांसपोर्ट को रोका जाए, वैसेक्टोमी को क्या किया जाए, प्रिवेंट किया जाए। मतलब वैसेक्टोमी इसमें होता है, लड़का में वैसेक्टोमी होगा और लड़की में क्या होगा सर आपको ट्यूबेक्टोमी होगा जी, ठीक है। बात समझ में आ रहा है क्या बोल रहे हैं तो लोग, है ना जी, चला गया।
<clears throat> तो यहाँ पे आपको क्या देख रहे थे, फीमेल में जो था ना, जिसको ट्यूबेक्टोमी के नाम से बुलाते हैं जी। वैसेक्टोमी में क्या होता है, small part of vas deferens को काट करके टाइट कर दिया जाता है। चीरा कहाँ पे लगाते हैं, नीट में ये भी पूछ सकता है तुमसे। इंसीजन मैंने चीरा लगाना है ना जी, वही चाकू या ब्लेड लगाना, तो स्क्रॉटम में लगाते हैं सर। जबकि ट्यूबेक्टोमी में फीमेल में सर क्या होता है, फैलोपियन ट्यूब में चीरा लगाया जाता है सर, है ना, यानी फैलोपियन ट्यूब को काटा जाता है, उसको बांध दिया जाता है। चीरा कहाँ लगता है सर, या तो पेट के रास्ते से लगता है या तो भेजाइना के रास्ते से पहुंचा जाता है जी। इसका सर एक बात हाईली असरदार है सर, पर पुरा, पुराने दिनों में वापस आना बहुत मुश्किल होता है जी। रिवर्सिबिलिटी इज वेरी पुअर, है ना, रिवर्सिबिलिटी समझ रहे ना, वापस के दिनों में जाना बहुत मुश्किल होता है। एक टर्म लिख देना है ना जी, हम अभी लिखा हुआ यहाँ पे लिख लिख नहीं रहे हैं, है ना। कभी कभी है ना यूटेरस को काट के हटाना पड़ता है जी। यूटेरस को काट के हटाने की प्रक्रिया को है ना हिस्टेरेक्टोमी कहते हैं। किसी किसी के फीमेल में यूटेरस कैंसर हो गया, डॉक्टर तब यूटेरस हटाता है जब यूटेरस खराब हो जाए जी। नहीं तो सबसे सस्ता तरीका क्या है, फैलोपियन ट्यूब को काट के हटाना ना जी। नहीं तो वो क्या करेगा सर, है ना, <clears throat> वो यूटेरस को काट करके हटाएगा, है ना। तो हिस्टेरेक्टोमी में क्या देखते हैं हम लोग, है ना, आपको एक खास खास कंडीशन है जिसमें हम लोग देखते हैं सर यूटेरस को काट करके हटाया जाता है जी, ठीक है। ये वर्ड याद याद रहेगा, हम लिख रहे हैं, तुम लोग एनसीईआरटी है तो लिख लो वहीं पे। हिस्टेरेक्टोमी 2015 में पूछा हुआ, आउट ऑफ सिलेबस था ये, है ना, हालांकि वो क्वेश्चन बन जाता है ना, फिर भी है ना आपको याद रखना। हिस्टेरेक्टोमी लिखा है, H Y S T R E है यहाँ पे, T R E C, hysterectomy है ना, हिस्टेरेक्टोमी देखते हैं जी, ठीक है। पहले पर नाम लिख देते हैं यहाँ साइड में, एच वाई एस टी आपको आर ई है ना, C T O M Y, इसका मतलब होता है यूटेरस का रिमूव करना जी, ठीक है, समझ में रहा है। और है ना ओफरेक्टोमी और रिमूवल ऑफ ओवरी, और ओवरी को हटाते हैं सर तो इसको क्या नाम देंगे, ओफरेक्टोमी के नाम से बुलाएंगे जी, ठीक है। ये ओवरी हटाना अच्छी बात नहीं है सर, ये तो इसमें ओवरी हटाने के लड़की वाला भी करेक्टर गायब हो जाएगा और साथ साथ स्पर्म बनाने की प्रक्रिया भी क्या हो जाएगा, गायब हो जाएगा जी, ठीक है। ओफरेक्टोमी में प्रॉब्लम है सर, लेकिन हिस्टेरेक्टोमी में कोई प्रॉब्लम नहीं है जी, ठीक है। हिस्टेरेक्टोमी से लड़की में लड़की वाला करेक्टर बना रहेगा, पर ओफरेक्टोमी में सर क्या होगा, लड़की वाला करेक्टर क्या हो सकता है, गायब हो जाएगा, क्योंकि सर ओवरी हटाइए तो हार्मोन भी खत्म हो जाए ना, हार्मोन खत्म होता है सर मेल वाला करेक्टर भी खत्म हो जाएगा जी, ठीक है। इसीलिए जब कभी भी स्टरलाइजेशन मेथड आएगा ना, और आप लोग से आज के बाद कोई पूछेगा ना कि स्टरलाइजेशन मेथड कौन कौन है, दो ही स्टरलाइजेशन मेथड है, एक है वैसेक्टोमी, वैसेक वैसेक्टोमी, जा रहा बात समझ में, वैसेक है ना, वैसेक्टोमी, और एक क्या है सर आपको ट्यूबेक्टोमी है ना जी, यहाँ पे लिखा होता है ट्यूबेक्टोमी, यही दो है ना आपको स्टरलाइजेशन मेथड है जी, ठीक है। पल्ले पर आना।
लेकिन ये तो ऑपरेशन करना पड़ गया सर क्योंकि यूटेरस खराब है, that's why. और फिर ये भी कब करना पड़ेगा, जब ओवरी खराब हो जाए, मतलब डॉक्टर बोला कि ओवरी में कैंसर हो गया है तब आप ओवरी हटा लीजिए। लेकिन ओवरी हटाना सर ये अच्छा तरीका नहीं है, इससे लड़की में लड़की का करेक्टर जा सकता है वापस। इसलिए डॉक्टर अगर स्टरलाइजेशन मेथड इस्तेमाल करेगा तो या तो ये इस्तेमाल करेगा या तो ये इस्तेमाल, ये लड़का पे और ये लड़की पे, है ना जी, बात समझ में आया ना। अब एक लास्ट लाइन है कि मेल में भी सर टेस्टिस को हटाया जा सकता है। मेल में टेस्टिस हटाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं जी, बताओ तो जी, तुम दोनों में से कोई किसी को पता है कि टेस्टिस जो हटा दिया जाएगा तो इस घटना को क्या कहते हैं? कभी ये देखे हो, खस्सी देखे हो ना, खस्सी एक बोतू होता है हाँ एक खस्सी होता है जी, ठीक है। बोतू में देखना पूरा बॉडी महकता रहेगा उसका, है ना जी। तो बॉडी इसलिए महक रहा है सर उसका क्योंकि उसके शरीर में क्या है सर, बहुत ज़्यादा मात्रा में सर क्या है, हार्मोन निकल रहा था टेस्टोस्टेरोन। लेकिन यही जब एक खस्सी का बच्चा पैदा लिया उसका टेस्टिस को काट के हटा दिया जाए, है ना जी, तो टेस्टिस को जो काट के हटा दिया देखते हो तो खस्सी नहीं महकता है, उसका मांस भी ठीक ठाक लगता है जी। या बैल देखते हो आप, आपको यानी एक बुल देखते हो, बुल में क्या होता है, टेस्टिस होता है। अब बैल को जब देखो ना तो बैल में कोई टेस्टिस नहीं होता है। बैल देखने में लड़का है पर उसमें मेल वाला ताकत उतना नहीं होता है सर, क्योंकि टेस्टोस्टेरोन टेस्ट, टेस्टिस को हटा दिया गया है। मान लो टेस्टिस हट जाएगा सर तो चलिए स्पर्म बनना भी रुक जाएगा और साथ साथ टेस्टोस्टेरोन हार्मोन भी निकलना बंद हो जाएगा जी, तो वो लड़का ज़्यादा लड़का वाला प्रॉपर्टी ना ना रख पाएगा जी, है ना जी। तो इस घटना को क्या कहते हैं, याद है जी अमन? किसी को पढ़ाए तो है, याद तो होगा नहीं, है ना, कि अगर टेस्टिस को काट करके हटा देते हैं सर, है ना जी, टेस्टिस रिमूव is called, है ना, इस घटना को क्या कहते हैं, कास्ट्रेशन बोलते हैं, कास्ट्रेशन, कास्ट्रेशन, है ना जी। कास्ट्रेशन का मतलब होता है removal of testis, removal, removal of testis, testis को हटा देने की प्रक्रिया को, है ना, हम लोग क्या नाम देते हैं, कास्ट्रेशन बोलते हैं जी। और देखो ट्यूबेक्टोमी का एक और नाम है, ठीक है, ट्यूबेक्टोमी को एक और नाम से बुलाते हैं, फोटो दिखना चाहिए सबको, है ना। ट्यूबेक्टोमी को सर एक नाम और बुलाते हैं, सल्फिनो, है ना, सल्फिनोजिक जियोटोमी, है ना जी, मिला ही लाइन, सल्फिनोजियोटोमी नाम से भी इसको हम लोग बुलाते हैं जी, ठीक है। सर्जिकल मेथड भी पढ़ा दिए, सातों मेथड पढ़ा दिए। आप जब हम लोग मिलेंगे ना, है ना, रात को मिलेंगे जी, ठीक है, ये ऑनलाइन क्लास चलेगा ही चलेगा, है ना, कोई एक टाइम में हम तुमको कॉल करेंगे, ये सिर्फ लड़कों के लिए है आप, है ना, लड़की लोग सिर्फ यूट्यूब से पढ़ लेगी। ये वाला जो पढ़ आप देख रहा ना, ये वाला, इसमें साइड इफेक्ट लिखे हुआ है, क्या चीज़ का साइड इफेक्ट है ना जी, तो साइड इफेक्ट फॉर, है ना, आपको <clears throat> side effect है सर इसमें लिखा हुआ, है ना, किसका साइड इफेक्ट है सर लिखा हुआ, तो जितना भी हम लोग पढ़े ना आईयूडी सब जितना, उस सब का कुछ ना कुछ साइड इफेक्ट होता है, वो भी पढ़ा देंगे। एक क्वेश्चन बनाओ, अच्छा छुट्टी ले लो। एक क्वेश्चन ये है कि, है ना, <clears throat> क्या टेस्टिस और रिम और इसको ओवरी को हटाना सही तरीका है कंट्रासेप्टिव का? क्वेश्चन नंबर सातवां देखो, रिमूवल ऑफ गोनाड, गोनाड मतलब समझते हो, टेस्टिस ओवरी को गोनाड बोलते हैं एक साथ, है ना। रिमूवल ऑफ गोनाड, है ना, इज ऑफ, है ना, रिमूवल ऑफ गोनाड, है ना, can not be consider as contraceptive option, why? Question समझा हो कि कहीं चले गए हो? हेलो हेलो अमन? हाँ हाँ तो एक क्वेश्चन सुनो। तो क्वेश्चन ये है, कह रहा क्या कि <clears throat> गोनाड को हटा देने की प्रक्रिया क्या एक कॉन्ट्रासेप्टिव है? क्वेश्चन समझ में आ रहा ना हम क्या बोल रहे हैं? तो गोनाड को हटा देना एक कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड नहीं अब करा removal of gonad can not be consider as contraceptive option. इसका आंसर देना। सर गोनाड हटा देंगे तो सर आपको क्या होगा, प्रॉपर्टी भी तो लॉस हो जाएगा। तो सर यहाँ पे करा क्वेश्चन रिमूवल है ना जी, तो कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड ना ना होगा जी, क्यों नहीं होगा? बिकॉज है ना आपको नहीं कि है ना आपको मेल मेल हाँ करेक्टर भी खो देगा, है ना, बिकॉज करेक्टर है, या सही बोल रहे तुम, करेक्टर ऑल्सो लॉस है ना, करेक्टर ऑल्सो लॉस है ना जी। आप दिन में हम लोग मिलेंगे, दिन में हम एबॉर्शन पढ़ाएँगे, एबॉर्शन मतलब एमटीपी। और साढ़े आठ बजे में भी एक बार आ जाना, ठीक है। अगर हम यहाँ घर पे रहेंगे ना तो पक्का उसको भी आधा घंटा पढ़ा देंगे। प्लान एक बजे है, कोई भी टाइम में हम एक घंटा पहले तुमको मैसेज कर देंगे, ठीक है। जब भी पढ़ाना रहेगा ना कॉल कर देंगे, तुम ही दोनों रहेगा या जैसे आजम आएगा और कोई नहीं, या तो टॉकीर है ना, ये इस टॉपिक है। लेकिन साढ़े आठ बजे में एक बार जुड़ के या साढ़े आठ बजे में एक बार देखना मैसेज को, है ना, क्या अपडेट है। साढ़े आठ बजे या आठ बज के चालीस मिनट पे है ना तुमको हम वो पढ़ा देंगे। प्लांट का जो रह गया था पॉलिनेशन का कुछ हिस्सा है ना, रात वाला, वो पढ़ा देंगे। बाकी सब अपलोड कर देते हैं हम, प्लांट वाला जो था ना वो सब अभी हम अपलोड कर देते हैं। ये पढ़ा रहे थे ना जी, तो इसका भी हम कुछ हिस्सा आपको अब पढ़ा देंगे। अभी ये थोड़ा सा रह गया था ये, ठीक है जी, इसको भी देखेंगे, ठीक है। तो समझ में आ रहा है सब क्या सब चल रहा था, रहने दो आप, ठीक है। आप मिलते हैं है ना आपको साढ़े आठ बजे में, ठीक है, बाय।